हलो स्टूडेंट्स वेलकन टू मैं रुपाली वर्मा आज हम पढ़ेंगे हमारी क्लास 12 की बुक आरो भाग दो का आठवा अध्याई आठवा अध्याई रचत है तुलसिदास जी द्वारा अध्याई का नाम है कविता वली लक्षमण मूर्चा और राम विलाब यहाँ पर दो अलग-अलग टॉपिक्स पे जो हैं वो आपके सामने एक कुछ दोहे और कुछ कवित्यप जो हैं वो प्रस्तुत किये गए हैं कुछ पद हैं तो यहाँ पर दोहे भी हैं सोरठे भी हैं सभी आपके सामने प्रस्तुत हैं तो ये जो आप हम देखने जा रहे हैं यहाँ पे तो उसमें पहला टॉपिक है कवितावली कवितावली में समाज के बारे में किस तरीके से समाज में लोग हैं अपने के केते हैं पेट को भरने के लिए कैसे काम कर रहे हैं इवेन उनको अधर्म भी करना पड़ता है तो वो भी कर रहे हैं इसके इलावा जो दूसरा हमारा है वो है लक्षमण मूर्चा और राम विलाप जब मेगनाद द्वारा बार चलाए जाने पे लक्षमण जी मूर्चित हो जाते हैं हनुमान जी जो है वो बूटी लेने के लिए चले जाते हैं संजीवनी पे तो उस समय लक्षमण के पास में बैठे हुए राम किस तरीके से विलाप कर रहे हैं इसका वर्णन यहां पर किया गया है तो सबसे पहले जो हम देखेंगे वो है हमारी कवितावली कवितावली पढ़ना शुरू करते हैं कवितावली का हमारा पहला जुपद है तो अब यहां क्या कह रहे हैं समाज में जो लोग हैं कौन कौन है मजदूर किसान बनिया भिकारी भाट चाकर जो है नौकर चंचल नट चोर और जितने भी चेट की यानि कार्रे करने वाले लोग है वो पेट की आग के लिए कुछ न कुछ करते रहते हैं कोई पढ़ाता है पेट को पढ़त पेट के लिए पढ़ाता है यानि पढ़ाता है तो कमाता है गुन गरत तरह तरह के गुनों को सिखाता है चड़त गिरी कोई पहाड को चड़ता है अटत गहन गन अहन अखेट की और कोई घने घने जंगलों में जाकर आखेट करता है अर्थात शिकार करता है तो यह सभी कार करने पे इन लोगों के पेट भरते हैं कार करने से धन आता है पैस फल आते हैं अना जाता है वो खाते हैं और पेट भरता है उचे नीचे करम धरम अधर्म करी यानि उचे नीचे कार भी करते हैं यानि कि कोई अच्छे तो कोई बुझे कोई धर्म का कार कोई अधर्म का कार मतलब इस पेट की आग को बुझाने के लिए सभी तरह के कार किये जाते हैं पेट ही को पचत बेचत बेटक बेट की और क्या करते हैं इस पेट की आग को बुझाने के लिए अपने बेटे और बेटी तक को बेचते हैं मुलता बेटियों को बेच देते हैं ताकि उनके आपेट की आग जो है वो शान्त हो सके तो अब तुलसी दास जी कहते हैं कि एक राम रूपी बादल ही है जो इस घने जंगल की आग अर्थात पेट में लगी आग को बुझा सकता है जैसे जंगल में जो आग लग जाती है उसको घंगोर बादल जो है वो शांत कर सकते हैं पेट में लगी हुई आग को भी जो है वो राम घनशाम नाम का जो जाप है वो शांत कर सकता है अब इसका प्रसंग और व्याक्या देखेंगे प्रस्तुत कवित्य हमारी पाठ पुस्तक आरो भाग दो में संकलित कविता वली के उत्तर खांड से उत्दत है इसके रचैता और आर्थिक दूरववस्था का यथार्थ परक्चत्रण किया है व्याक्या क्याक बोली है रोने तुलसिदाज जी कहते हैं संसान में मजदूर किसान व्यापारी भिकारी चारण नौकर चंचल नट चोर दूद बाजीगर आधी पेट भरने के लिए अनेक काम करते हैं पोज में भटकता है पेट भरने के लिए लोग छोटे बड़े कार करते हैं तता धर्म अधर्म का विचार नहीं करते यानि कि वो पेट भरने इसके आग के लिए वो यह नहीं सोचते कि वो धर्म कर रहे हैं अधर्म कर रहे हैं वो सिर्फ पेट की आग पर ध्यान देते हैं पेट के लिए वो अपने बेटा बेटी तक को बेजने के लिए विवश हो जाते हैं। तुलसिदास कहते हैं अब ऐसी आग भगवान राम रूपी बादल ही बुझा सकते हैं क्योंकि पेट की आग तो समुद्र की आग से भी भयानक होती है। इसको कोई और नहीं बुझा सकता इतनी बायानक आपको। आप दूसरा कवित्य देखते हैं। खेती ना किसान को भिकारी को ना भीक बली बनिक को बनिज ना चाकर को चाकरी। जी विकाविहीन लोग सिद्धमान सोच बस कहें एक एकन सो कहां जाई का करी। बेहुदू पुरान कहीं लोक हुविलोकत साकरे सबय पैं राम रावरे क्रपा करी। दारिद्र दसानन दबाई दुनिदीन बंधू दुरित दहन देखी तुलसी हहा कार करी। अब क्या बोल रहे हैं इस कवित्त में तुलसीदाल जी खेती करने के लिए किसान के पास खेत नहीं है। भिकारी को भीक नहीं मिल रही और नाहीं बली का भोजन मिल रहा है। बनिक को बनिज नहीं अतात व्यापारी के लिए व्यापार नहीं है करने के लिए। और ना ही नौकर को नौकरी करने के लिए अपनी चाकरी विजाने के लिए ही कुछ प्राप्त हो रहा है जीविका विहींद लोग सिद्धमान सोच रहे और सभी लोग जिनके पास किसी भी तरह की जीविका नहीं है वो सभी ही विचलित होकर सोच रहे हैं कहें एक एकन सो कहा जाई का करी और सभी एक दूसरे से पूछ रहें कहा जाएं और क्या करें बेहुदू पुरान कहें लोहकू विलोकती वेद पुरान इस लोक में जितने भी वेद पुरान है उन सभी में ये चीज विद्धित है कि ऐसी विपत्ती के समें शिरी राम का ही आसरा होता है साकरे सबेपए राम रावरे क्रपा करें और ऐसे में क्या होता है राम की ही क्रपा का जो है सहारा होता है अब सभी क्या कह रहे हैं दारिद्र दसानन दबाई दुनी दीन बंदू तो कह रहे हैं दशानन के जिसे दशानन मतलब दस मुखवाला तो वही उसे जैसे दसानन जो है यानि की रावर का जो है हर समय आतंक जो फैला रहता था उसी तरीके से ये दरिद्रता जो है हमारे तुलसी दाजी कहते हैं तुरंत ही श्रीराम आप जो है इसका दहन कीजिए जैसे उसका रावण का किया था उसी तरह इस दरिद्रदा का दहन कीजिए क्योंकि चारों तरफ ही हाहाकार मचा हुआ है अब इसकी प्रसंग और व्याक्या देखेंगे प्रस्तुत कवित्ते हमारी पाट पुस्तक आरो भागदो में संकलित कविता वली के उत्तरकांड से उद्धत है इसके रचेता तुलसिदास जी है इस कवित्त में कवी ने ततकालीन सामाजिक और आर्थिक द्यववस्था का यथार्थ परक्चित्रण किया है जो उस समय जो दित्ती दुर्दशा फैली हुई थी उसका ये वर्णन कर रहे है व्याक्य क्या है olduğ तुलसिदास कहते हैं कि अकाल की भयानक स्थती है इस समय किसानों की खेती नश्ट हो गई है उनी खेती में कुछ नहीं मिल पा रहा कोई भीक मांग कर निर्वा करना चाहे तो भीक नहीं मिलती कोई बली का भोजन भी नहीं देता व्यापारी को व्यापार का साधन नहीं मिला नौकर को नौकरी नहीं मिलती इस ब्रकार चारो तरफ बेरोजगारी व्याप्त है अजीविका के साधन ना रहने से लोग दुखी है तथा चिंता में डूबे हुए वे एक दूसरे से पूछते हैं कहा जाएं क्या करें वेद पुराडों में ऐसा कहा गया है और लोक में ऐसा देखा गया है कि जब जब भी संकट उपस्थित हुआ है तब तब राम ने सब पर करपा करी है धेदीन बंदू इस समय दरितता रूपी रावर ने समुचे संसार को तरस्त कर रखा है अर्थाज सभी गरीबी से पेड़ित हैं आप तो पापों के नाश करने वाले हैं चारो तरफ हाय हाय मची हुई है मतलब चारो तरफ हाहाकार मची है एक आप ही इस दरितरता से हम लोग को पार कर सकते हैं अब इसके आगे वाले कवित में इस कवित में तुलसिदाज जी रे अपने बारे में वणित किया है दूर्त कहें अब धूर्द कहो दूर्त कहो अब धूर्त कहो राजपूत कहो जुलाहा कहो को काहू की बेटी सो बेटा ना ब्याहब काहू की जाती बिगार ना सो तुलसी सरनाम गुलामू राम को जाको रुचे सो कहें कच्छु ओ मांगी हैं खैबो, मसीत में सोईबो, लैबो एक ना दैबो को दो तो अब यहाँ पर तुलसिदार जी अपने बारे में क्या कह रहे है कोई मुझे धूर्त कहे या कोई मुझे अवधूर्त कहे मतलब कोई मुझे कुछ भी कहे कोई मुझे राजपुत्र कहे या कोई मुझे जुलाहा कहे क्यों मुझे इससे कोई फरक नहीं पड़ता कोई मुझे कुछ भी कहे क्यों क्योंकि काहू की बेटी सो बेटो ना ब्याहब क्योंकि मुझे किसी की बेटी से अपने बेटे का ब्याहा नहीं करना है कावू की जाती बिगारना सोही और ना ही किसी की बेटी की बेटी विवा करके ना ही मुझे किसी की जाती को बिगारना है तो यहाँ पर इन्होंने क्यों कहा क्योंकि वो मदमस्त रहते हैं तो इन्होंने ये नहीं बोला कि हमारे अगर मैं गलत तरीके से रह रहा हूँ तो भाई मेरा बेटा बेटी किसी के यहां शादी करेगा तो उसकी जाती बिगड़ेगी तो ऐसा कुछ भी नहीं है ना मेरे को किसी का विवा करना है और ना ही मेरे कारण किसी की जाती बिगडे की तुलसी सरनाम गुलामू राम को तुलसी जो है वो सिर्फ गुलाम है एक नाम का वो नाम है शिरी राम जाको रुचे सो कहे कचु होई और मैं उसी की आराधना में लगा रहता हूँ चाहे कोई कुछ भी कहे मांगी को खैबो मतलब मैं मांग कर खाता हूँ मसीत को सोईबो मस्जिद में सोता हूँ लैबो को एक ना दैबो को दो ना लेना किसी से एक है ना देना किसी को दो है यानि कि मैं मदमस्त होकर जीता हूँ और सर्फ श्री राम की आराधना करता हूँ, मुझे इस संसार से कोई भी मतलब नहीं है अब इस कवित्त का पहले प्रसंग देखेंगे और फिर व्याक्या प्रस्तुत कवित्त हमारी पाड़ पुस्तक आरो भाग दो में संकलित कवितावली के उत्तरकांड से उद्धत है इसके रचेता तुलसिदास हैं इस कवित्त में कवी ने ततकालीन सामाजिक वा आर्थिक दुर्विवस्था का यथार्त परक्चत्रण किया है व्याक्या क्या है? कवी समाज बेव्याप्त जातिवाद और धर्म का खंडन करते हुए कहता है कि वह श्रीराम का भक्त है कवी आगे कहता है कि समाज चाहे मुझे धूर्त कहे, पाखंडी कहे, सन्यासी कहे, बाज कहे या जुलाहा कहे मुझे इन सब से कोई भी फर्क नहीं पड़ता है मुझे अपनी जाती के नाम की कोई भी चिंता नहीं है क्योंकि मुझे किसी की बेटी से अपने बेटे का विवाहन नहीं करना है और नहीं किसी की जाती बिगाडने का शौक है तुलसिदास का कहना है कि मैं राम का गुलाम हूँ उसमें पूर्णता समर्पित हूँ अता जिसे मेरे बारे में जो अच्छा लगे वा कह सकता है मैं मांग कर खा सकता हूँ मस्जित में सो सकता हूँ तथा मुझे किसी से कुछ लेना देना नहीं है संचेप में कवी का समाज से कोई संबंद नहीं है वह राम को राम का समर्पित भक्त है यानि कि जो धर्म आपाखंड है वो सिर्फ आप अपने पास रखी मुझे इससे कोई भी जो सरोकार नहीं है अब इसके आगे हमारा शुरू होता है लक्षमर मूर्चा और राम विलाप अब जो हनुमान जी है वो संजीनी ने जब गए तो वहाँ सबसे पहले उनकी मुलाकात भरत जी से हुई संजीनी मिली और भरत जी से मुलाकात हुई अब वही से ये चीज शुरू हो रही है क्या दिया तब प्रताप उर राखें प्रभू जैनाक तुरंग असकाही असुपाई पद बंदी चलित हनुमान भरत बाहु बलसील गुन प्रभु पद प्रीति अपार मन मनहु जात सराहत पुनिपुनि पवन कुमार तो अब यहाँ पर कह रहें तब प्रताप उर राखें और उनके प्रताप यानि भरत जी के प्रताप को मन में बसा कर भरत जी भी तो बहुत बलशाली थे बहुत प्रताप जी थे तो उनके प्रताप को मन में बसा कर जैहूनाक तुरंग और जैसे घोड़ा चलता है वैसे ही अफ़तार से वो चलते हैं असकाही आयुस पाई पद और उनके पदों की वंदना करके अर्थात भरत जी के पैरों की वंदना करके वो एक घोड़ी की गती से वहां से निकलते हैं बंदें उचलें हनुमार बंदन करके उनके चरणों का वो वहां से निकलते हैं भरत बाहु बलसील गुन प्रभुपद प्रीती अपार और क्या है भरत के गुन उनके प्रताप और प्रभु के पदों की अवंदना की याद को मन में समा के मन मन हूँ जात सराहत और मन ही मन में बार बार जो है हनुमान भरत की जो है वंदना करते हुए वहां से निकल चलते हैं अब प्रसंग क्या है इसका प्रस्तुत कावियांश हमारी पाठ पुस्तक आरो भागदो में संकलित लक्षमन मूर्चा और राम विलाप प्रसंग से उद्धत है यह प्रसंग राम चरित मानश के लंका कांड से लिया गया है लंका कांड से ध्यान रखी का कहां से आ रहा है इ जैसे अभी हमने कवित्य पढ़े थे कविता वली के उसमें क्या चीज बताई गई ये कहां से लिये गए हैं लंकाकान से ये सब चीज़ें याद रखिएगा क्योंकि ये MCQs based questions पूछे जा सकते हैं आपसे इसलिए हम बोल रहे हैं जो भी आप पढ़ेंगे बहुत ध्यान से ह सार एक चीज़ को समस्य चलिएगा व्याख्या के हे नात हे प्रभो में आपका प्रताप हिदय में रखकर तुरंग या तुरंग तियानी समय से वहां पहुँच जाओंगा ऐसा कहकर और भरत जी से आग्या लेकर उनके चर्णों की वंदना करके हनुमान जी चल दिये भरत के शीलिस और भाव तता प्रभू के चर्णों में उनकी अपार भक्ती को मन में बार बार सराते हुए हनुमान बूटी लेकर लंका की तरफ चले जा रहे थे मतलब उनके पैरों की वंदना करी अब उनके संजीर नी ले ली भरत के पैरों की वंदना करी और वो वहां से चलते हैं तो उनके मन में क्या रहता है भरत का ही जो गुनगान मन में गाते हुए चले जाते जैसे श्रीराम के भक्त हनुमान है उसी तरह भरत भी श्रीराम के ही भक्त हैं तो भई भक्त भक्त हैं दोनों के आराद धेकी हैं तो उसी तरीके से उनके गुनगान करते हुए हनुमान जी समुद्रपार करते हुए लंका की तरफ चले आ रहे हैं अब कहाँ पर होता है अब उधर लक्ष्मण जी मूर्चित पड़े हैं श्री राम जी विलाप कर रहे हैं मतलब रो रहे हैं क्या क्या बोल रहे हैं अपने आपको कोस रहे हैं वो सभी यहाँ पर बढ़े हैं उहां राम लच्छनमनही निहारी बोले वचन मनुझ अनुसारी अर्द राती गई कपी नहीं आयो राम उठाई अनुझ उरलाहू सकहूना दुखित देखि मोही काऊ बंधू सदा तब म्रदुल सुभाओ मम हितलाग टजेहू पितुमाता ससेहू विपिनहिम आतब बाता सो अनुराग कहां अब भाई उठें सब उठें ना सुनी मम वचन विकलाई जो जनते हू वन बंधू विछो हू पिता वचन मनते हू नहीं ओहू तो अब यहां पर विलाप करते हुए श्री राम जी क्या कह रहे हैं उहां राम वहां पर क्या है राम जी जो है लक्षमन जी को निहार रहे हैं देख रहे हैं लक्षमन जी तो मूर्चित पड़े हुए और राम जी लक्षमन जी को निहार रहे हैं गातार देखते जा रहे हैं बोले वचन मनुज अनुसारी और फिर वो बोलते हैं यानि कि राम जी बोलना शुरू करते हैं अर्द रात्री गई कपी नहीं आऊं मतलब आधा रात बीत गई है कपी अर्थात हनुमान जो हैं अभी तक नहीं आएं हैं राम उठाएं अनुज उर लगाएं और राम जी जो हैं लक्षमण जी अनुज मतलब अपने छोटे भाई को उठा कर अपने हिरदय से लगा लेते हैं सकहू ना दुखित देखी मुहिका हूँ तुम क्या है तुम मुझे कभी भी दुखी नहीं देख पाते थे बंदू सता स्दा अतब मृदौ सुभाव बंदू तुम्हारा ज यानी की जो लक्षमण जी है उसको उनको बोलते हैं कि बंदू याने की भाई तुम्हारा जो सबाह है वह बहुत ही मृदौ था अर्थात कोमल था मेरे लिए मम हित लाग इत जेहू पित माता और मेरे लिए जो है तुमने अपने माता पिता का भी त्याग कर दिया मतब शीराम जी के लिए तुमाता और पिता को त्याग कर वन में चले आते हैं ससेह विपिनहिम आतप प्राता और तुमने यहां पर वन की जितनी कठिन परिस्तितियां हैं ठंडक है गर्मी है इन सभी को स्विकार कर लिया माता पिता को त्याग कर यहां के कठन जीवन को तुमने मेरे लिए स्विकार किया सो अलुराग कहा अब भाई तो वो तुम्हारा प्यार अब कहा है भाई उठाई ना सुने मम वचन विकलाई और तुम मेरे इतने वचन सुनने के बाद भी विचलित होकर क्यों नहीं उठ रहे हो जो जनते हूँ बन बंधू बिचो अगर मैं जानता की इस वन में जो है तुम्हारा विचो लिका है यानि की भाई का विचो लिका है की मैं उससे बिच़ड जाऊंगा पिता वचन मनते हु ना ओ हु और तो मैं पिता के जो वचन हैं उन्हों बोला था न चौदा वर्स का बनवार तो मैं उस वचन को कभी भी नहीं मानता अब क्या है इसकी प्रसंग और व्याख्या देखेंगे प्रसंग प्रस्तुत कावियांश हमारी पाठ पुस्तक आरो भाग दो में संकलित लक्षमण मूर्चा और राम विलाप प्रसंग से उध्यत है यह प्रसंग राम चरित मानास के लंका कांड से लिया गया है इसकी रचैता कवितुलसिदास जी है इस प्रसंग में लक्षमण मूर्चा पर राम के करुण विलाप कावर्णन किया गया कि किस तरीके से वो रो रहे हैं अपने भाई के जो है मुर्चत हो जाने पर व्याख्या क्या है लक्षमण को निहारते हुए श्रीराम सामान ने आदमी के समान विलाप करते हुए कहने लगे आदी रात बीट गई है अभी तक हनुमान नहीं आये हैं उन्होंने लक्षमण को उठा कर सीने से लगाया वे बोले तुम मुझे कभी भी दुखी नहीं देख पाते थे तुमारा सुभाव सदैव कोमल वा विनम्र रहा मेरे लिए ही तुमने माता पिता को त्याग दिया और जंगल में ठंडक धूप तुफान आदी को सहन किया हे भाई अभवा प्रेम कहा है तुम मेरी व्याकुलता पूर बातों को सुनकर उठते क्यों नहीं हूँ यदि मैं यह जानता होता तो वन में तुम्हारा वियोग सहन करना पड़ेगा तो मैं पिता के वचनों को कभी नहीं मानता और वन में नहीं आता अगर पता होता कि मेरा भाई मुझसे बिछड जाएगा तो मैं जंगल में कभी भी नहीं आता पिता के दिये वचनों को कभी नहीं मानता अब आगे का कावियांश देखते हैं अब यहां पर क्या कह रहे हैं फिर से वो करोणा विलाप करते ही अपने आपको कूछ रहे हैं क्या कहते हैं सुत्वित नारी भवन परिवारा यानि की पुत्र परिवार भवन मकान ये सभी चीज़े होई जाए जग बारंबारा ये सभी चीज़े जो हैं जग में अगर बिछड जाए तो बार-बार प्राप्त की जा सकती हैं अस विचार जेह जागहु ताता और ये सभी विचारों को हम सभी जानते हैं कि ये प्राप्त की जा सकतें लेकिन भाई अगर बिचल जाए तो वो प्राप्त नहीं मिलेन जगत सहोधर बता और एक बार अगर भाई बिचल जाए तो वो दुबारा प्राप्त नहीं किया जा सकता है जथा पंक बिनुखगत दीन आप यहां पर वो उधारर दे रहे हैं जिस तरीके से पक्षी बिना पंकों के दीन हीन हो जाता है उड़ नहीं पाता तो उसकी वस्ता दीन हीन हो जाती है जथा पंक बिनुखगत दीन यानि बिना पंकों के जिस प्रकार पक्षी दीन हीन हो जाता है मनी बिनुफणी और बिना मडी के साप दीन हीन हो जाता है करिबर कर हीना और जो हाती है वो बिना सून के जिस प्रकार हीन दशा में हो जाता है उसी प्रकार असमन जीवन बंधु ब्यतोली उसी तरीके से बंधु यानि की भाई तुम्हारे बगैर मेरा जीवन दीन हीन है जैजड़ देवे जियाओ मुही मुझे तुम उठ जाओ और मेरे जीवन को जो है वो शांती जैजड़ देवे जियाओ मुही और मेरे इस जड़ सून जीवन को तुम ही जीवित कर सकते हो मैं उसी तरह दीन हीन मैसूस कर रहा हूँ जैसे ये सबी दीन हीन मैसूस कर रहे हैं तो तुम ही मुरे इस दशा को ठीक कर सकते हो जैहू अवद कवन मुही इलाई मैं अवद यानि की वापस अयोध्या कैसा मुह लेकर जाऊंगा नार हे तुपिये भाई गई वहाँ पर सभी लोग बोलेंगे कि पतनी के खातिर अपने भाई को तुमने गवा दिया अब आउं अपजस सते हुजग माही और अब यही अपयस जो है मुझे हमेशा जेलना पड़ेगा क्योंकि मतलब यही नारी के लिए पतनी के लिए अपने भाई को गवा दिया यह चारो तरफ जो अपयस है तुम्हारी एक तो जुदाई और उपर से यह सारा अपयस यानि की मेरी बदनामी मुझे सहनी पड़ेगी नारी हानी विसेस चतिनाही यानि नारी की जो हानी होती है यानि नारी अगर छूट जाए तो वो विशेस चति यानि की विरिशेश नुकसान नहीं माना जाता है अब इसकी प्रसंग और व्याक्या क्या होगी प्रस्तुत काव्यांश हमारी पार्ठी पुस्तक आरो भागदो में संकलित लक्षमण मूर्चा और राम विलाप प्रसंग से उद्यत है यह प्रसंग राम चरितमानस के लंका कांड से लिया गया है इसके रचैता कवितुलसी दास है इस प्रसंग में लक्षमन रूर्चा पर रांड के करुण विलाप का वर्णन किया गया अब जब तक वहां वो विलाप कर रहे हैं मतब अपने आपको कोश रहें तब तक जो है यही प्रसंग आपका चलता रहेगा अभी जैसे ही उसके आगे रावण और कुम करण का प्रकणन आएगा वहां से आपके प्रसंग की अंतिम लाईने बदल जाएंगी व्याक्या क्या है? श्री राम व्याकुल होकर कहते हैं कि संसार में पुत्र धन, इस्तरी, भवन और परिवार बार बार मिल जाते हैं पक्षी मनी के बिना साप, सूड के बिना हाती अत्यंत दीन हीन हो जाते हैं उसी प्रकार तुम्हारे बिना मेरा जीवन व्यर्त है हे भाई, हे भाई, तुम्हारे बिना यदि भाग मुझित जीवित रखेगा तो मेरा जीवन भी पंक विहीन व्यक्षी, मड़ी विहीन साप और सूर विहीन हाती के समान हो जाएगा मतलब तुम नहीं रहोगे और मैं जीवित रहूँगा तो मेरी दशाबी ऐसी ही हो जाएगी राम चिंता करते हैं कि वे कौन सा मुह लेकर अयोध्या जाएंगे लोग कहेंगे कि पत्नी के लिए प्रियभाई को खो दिया मैं पत्नी के खोने का अपियश सहन कर लेता क्योंकि नारी की हानी विशेश नहीं होती है यानि कि अगर मेरी पत्नी को गई थी तो ये अपियश मैं सहन कर सकता था क्योंकि नारी का छूट जाना ये ज़्यादा विशेश नहीं होता है अब इसके आगे का इनका देखेंगे और क्या बोल रहे हैं उठी किन मोही सिखा बहु भाई बहु बिदी सोचत सोच विमोचन स्वत सलिल राजिव दल लोचन उमा एक अखंड रगुराई नरगती भगत करपाल दिखाई तो अब इस वारेचंद में क्या बोल रहे हैं अब परलोक सोकू सुत्तोरा अब कह रहे हैं सभी जगा जो है मेरा अपयश होगा क्योंकि तुम नहीं हूँ ये चीज का मुझे बड़ा दुख होगा सहिस निष्ठुर कठोर उन मेरा और मेरा जो तुमारा हिद है मैं इतना विलाप कर रहा हूं तुम रो रहे हो मेरा तुमारा हिद है अब कितना कठोर हो गया मेरे विलाप से भी वो जाग नहीं रहा है निज जननी एक कुमारा मतलब तुम अपनी जननी के एक ही कुमार हो तात तास तुम प्राण अधारा और तुम पिता के तहे भाई तुम्हारे कारण जो है तुम्हारे माता में तुम्हारे प्राण बसते हैं तुम्हारे अंदर तुम्हारी माता के जो हैं वो प्राण बसते हैं सौपई मोही तुम्हें गही पानी और उन्होंने मुझे अपना सब कुछ भला समझके ही तुम्हें मुझे सौपा था सब विदी सुखत परम जानी मतलब मैं पूरी तरीके से तुम्हारी सुख सुविधा तुम्हारी अच्छी ध्यान रखूंगा यही सोच कर उन्होंने मुझे तुमको सौपा था उतव का देहूं तेही जाई उठी कहीं मुही सिखाओ भाई तो क्या करें इतना मैं बोल रहा हूं तुम उठ जाओ भाई अपने मिद्ध के लक्षमण जी से उठने के लिए बोल रहे हैं उठी किन मुही सिखाओ भाई और तुम उठ जाओ और मुझे अपने हस्ते हुए मु विचार करके जो है तरह तरह से सोच विचार करने लगते हैं स्वता सलिल राजिव दल लोचन और इसी तरीके से सोचते सोचते अपने आप ही उनके आखों में जो है आसू आ जाते हैं उमा एक अखंड रगुराई यानी कि सीता जी के लिए यहां पर अपने भाई के लिए यह सभी के लिए शरीराम रो रहे थे नरगती भगत करपाल देखाई और इतने में ही क्या होता है जो है वहाँ पर हनुमान जी आ जाते हैं ये सब्सक्राइब रोई रेत होते हैं तब तक हनुमान जी वहाँ पर प्रकट हो जाते हैं वहाँ पर जितने लोग थे सभी व्याकुल थे और हनुमान जी वहाँ पर आ जाते हैं तो सभी जो परिदर्श होता है वहाँ पर बदलने लगता है अब प्रहले प्रसंग देखेंगे प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाट पुस्तक आरो भागदो में संकलित लक्षमण मूर्चा और राम विलाप प्रसंग से उद्धत है यह प्रसंग राम चरित मानस के लंका कान से लिया गया इसके रचयता कवितुलसी दासे इस प्रसंग में लक्षमण मूर्चा पर राम के विलाप वा हनुमान के वापस आने का वर्णन है राम विलाप भी कर रहे हैं और हनुमान वापस आ गई इसका वर्णन भी है लक्षमण के होश में ना आने पर राम विलाप करते हुए कहते हैं मेरा निश्ठुर्वा कटोर हिदय अपयस और तुम्हारा शोक दोनों सहन करेगा हेताथ तुम अपनी माता के एक ही पुत्र हो उनके प्राणों के आधार हो उसने सब प्रकार से सुख देने वाला तथा परम हितकारी जानकर ही तुम्हें मुझे सौपा था अब उन्हें मैं क्या उत्तर दूँगा तुम स्वेम उठकर जाओ उठ जाओ मतलब मैं उनको क्या उत्तर दूँगा तिसलिए तुम ही उठ जाओ इस प्रकार राम ने अनेग प्रकार से विचार किया और उनके कमल रूपी सुन्दर नेत्रों से आसु बहने लगे शिव जी कहते हैं हे उमा अब वहाँ पर उदेख रहते हैं उमा शिराम चंद जी की अदुतिय और अखंड हैं वक्तों पर क्रपा करने वाले भगवान ने मनश्य की दशाद दिखाई हैं प्रभू का विलाब सुनकर वानरों के समूँ वैकुल होते हैं इतने में हनुमान जी आ गए ऐसा लगा जैसे करूर रस में वीर्रस प्रकट हुआ वीर्रस वीर्तग में आए और यहां करूर रस चल वैद तब कीन ही उपाही उठी बैठे लच्मन हरसाई हिदय लाए प्रभू भेट हुँ भाता हरसे सकल भालू कपी ब्राता कपी पुनी वैद तहां पहुचावा जेही विदी तही ताई लई आवा अब यहां पे क्या हनुमान जी आ गए हैं अब उनका उप्चार राम बहुत ही खुश हो जाते हैं अतीकरतग परम सुजाना और जो है हनुमान जी को बहुत ही कृताग्यतास के भाव से उनका स्वागत करते हैं मतलब उनके भाई के लिए बुठी लेकल इसलिए उनका बहुत बहुत धन्यवाद प्रकट करते हैं तुरंत वैद तपकीने उपाएं और वैर्द जी ने तुरंत ही जो है उपाएं शुरू कर दिया था लक्षमण जी को वो बूटी देने का उपाएं दवाई देने का उपाएं शुरू कर दिया उठे बैठे लक्षमण हरसाई और तुरंत ही लक्षमण मुस्कुराते हुए उठके बैठ गए हिदय लाए प्रभु भेट उब्राता और तुरंत ही जो प्रभुराम थे उन्होंने लक्ष्मण को गले लगा लिया हरसे सकल भालू का पिरभाता और सभी वहां पे जितने भी बंदर थे यानि कि जितने भी वानर थे भालू थे सभी जो हैं वहां पर खुश हो जाते हैं कपी पुनी वैद तहां पहुचाए और तुरंत ही वानरों ने वैद को वापस पहुचा दिया जेही विदी ताहा तहीं लाए और जिस वदी से उनको लाए थे जिस तरीके से उन्हें लेकर आये तो उठाकर लेकर आये थे उसी विदी से उनको वापस पहुचा दिया जाता है उनके अब इसका प्रसंग क्या होगा प्रस्तुत का व्यांश हमारी पाटि पुस्तक आरो भागदों में संकलित लक्ष्मन मूर्छा और राम विलाप प्रसंग से उद्दत है यह प्रसंग राम चरित मानस के लंका कांड से लिया गया है इसके रचैता कभी तुलसी दास है इस प्र वान राम ने हनुमान के प्रति अपनी क्रतग्यता प्रकट की वैद ने शीग्री उपचार किया जिससे लक्ष्मन उठकर बैट गए और बहुत प्रसंग हुए लक्ष्मन को राम ने गले से लगाया इस दर्श को देखकर भालूं वानरों के समूं में खुशी चा गई के से वहां पर उनको वापस पहुचा दिया गया अब इसके आगे अब यहां पर हो गए अब उधर रावण और कुमकरण के रावण परेशान था सभी मारे जा चुके थे तो अब वो गया था कहां कुमकरण को उठानी इसका व्रत्तांत यहां पर है यह रत्तांत दसानन सुने हूं अती विसाद पुनी सिर्धुने हूं कुमकरण पर ही आवा विविद जतन करी ताही जगावा जागा निसिचर देख ही कैसा मानुस कालू देह धरी वैसा कुमकरण बूजा कहुबाई काहे तब मुक रहे सुखाई तो अब यह जो लक्षमण जी को मूर्चा से वापस आने का जितना भी प्रक्णन था यह सारा प्रक्णन था रावर को यह सारा वरत्तांत सुनाया जाता है ये व्रतांत दसानन सुने हूँ मतलब लक्षमर जी के उठने का जित्ता व्रतांत हूँ ता ये रावण को सुनाया जाता अतीव साद पुनी-पुनी सर धिने हूँ और ये सब सुनकर वो बहुत ही जो है दुखी होता है और बार बार अपने सिर को धुनता है कि अब वो क्या करे कुम्ब करण पहीं आवा ये करते हुए सिर धुनते हुए पश्टावा करते हुए मतलब अब क्या करे वो ये चीजे करते हुए उसने वो कुम्ब करण के पास आया विविद जतन करिता ही जगावा और बहुत बहुत तरह के जतन करके उसको उठाया गया क्योंकि वो 6 महीने सोता था, 3 महीने जाकता था, अभी उसका सोने का समय था लेकिन तब भी उसको तरह तरह के जतन करके उठाया जाता है जागा निशिचर देख ही कैसा और जब वो निशिचर यानि की रात में सुने वाला वो व्यक्ती जो वो दैत नुमा व्यक्ती था वो जब जागा मानू काल देहि धरिवासा जैसे ऐसा प्रतीत हो रहा था जैसे काल जो है उसने शरीर धारण कर लिया हूँ कुम करण बूजा कहु भाई अब कुम करण जो है वो पूछता है किस से रावण से काही तब मुख रहे सुखाई तुम्हारा मुह इतना सुखा हुआ क्यू है तुम इतने विचलित और उदास क्यू हूँ ये कुम करण रावण से पूछता है अब इसका प्रसंग होगा फिर दिया गया इस क्रचेता का वितुलसी दासे इस प्रसंग में कुम करण के जागने का वर्णन किया गया है व्याक्या क्या है जब रावण ने लक्ष्मन के ठीक होने का समचा सुना तो वह दुख से अपना सिर्व धुनने लगा व्याकुर होकर वह कुम करण के पास गया और कई तरह से उपाय करके उसे जगाया कुम करण जाकर बैठ गया वह ऐसा लग रहा था मानो यम्राज ने शरीर धारण कर लिया हूँ कुम करण ने रावर से पूछा को भाई तुम्हारा मुख क्यों सूख गया है क्योंकि वह हार रहा था तकलीप में था तिवीर उसके पुत् तो तुरंद कुम करण पूछता है कि तुम्हारा मुख इतना सूखा हुआ क्यों है अब इन अंतिन चंदों में क्या बात हो रही है कथा कहीं सब तेही अभिमाना जेही प्रकार सीता हरियानी तात कपहें सब निसिचर मारे महा महा जोधा संधारे तो अब यहाँ पर क्या कह रहे है कि सीता हरण की जितनी भी कथा सीता हरण से लेगे अभी तक की जितनी कथा ती यह सारी कथा रावण ने कुम करण को सुना दी कथा कहीं सब तेहीं अभिमाना और जितनी उसने की कहां से जेही प्रकार सीता हरन किस प्रकार उसने सीता का हरन किया था और अभी तक की सारी कथा उसने अभिमान पूर्वक कुम्बकरण को बताई किसने रावडने तात कपही सब निसिचर मारे तो कह रहे हैं जितने मेरे भाई थे और मेरे पुत्र थे उन सभी को इन वानरों ने मार डाला है बड़े बड़े योद्धा मारे गए हैं अब कौन-कौन योद्धा हैं दुरुमुक, सुरुरिपु, मनुज, अहारी, भंट, अतिकाय, कमपन, अपर, महोदे ये आदिस जितने भी वीर हैं परे समर महिसबरंधीना और ये सभी रण भूमी में मरे वे पड़े हैं ये सब रा क्या कहता है क्या कहता है सुनी दस कंदर वचन तब कुम करण बिल खाना जगदंबा हरियानी अब सट चाहत कर ले आना तो कुम करण क्या कहता है कि क्या सुनके यानि कि दशानन की जितनी भी कथा थी सुनकर जो है कुम करण बिलखने लगता है तडपने लगता है रोने यानि इस जग माता को तुम हर कर लेकर आएगो और अब तुम अपना कल्यान चाहते हो यानि कि तुमने माता का हरण किया है और तुम कल्यान की अपेक्षा रखते हो ये कुमकरणे रावण से पुला अब इनका हम प्रसंग देखेंगे फिर व्याख्या प्रसंग क्या है? उसने कहा महान महान योध्धाओं का संगार कर दिया दुर्मुख, देवशत्रू, नरातंक, महायोध्धा, अतिकाय, कंप, महोदय, आदि, अनेक, वीर, युद्ध भूमी में मरे पड़े हैं। जगत जननी जानकी को चुरा कर अब तुम कल्यान चाहते हो, यह संभव नहीं है। मतलब वो समझता था कि जननी का अहरण करके कोई कल्यान नहीं पा सकता। तो इस तरीके से इस पार्ट की जितनी भी व्याठ्याएं थी, वो मैंने सभी यहां पर पूंड करी। अब यह तो आपने पूंड कर ली, इसके इलावा आपके बुक में बहुत सारे चैप्टर्स हैं, और भी सब्जेक्स के, आप उन तक कैसे पहुँचेंगे, आपके पास यह सबसे बड़ा प्रशन रहता है। तो उसके लिए आपको करना कुछ नहीं है, आपको सिर्फ हमारी वेबसाइट पर जाना है, हमारी वेबसाइट है www.magnetsprint.com, जब आप उस पर पहुँच जाएंगे, तो एक पेज अपेर होगा जिसमें सभी क्लासे मेंचिन हैं, आप जिस भी क्लास में हैं, या जिस भी क्ल देखना चाहते हैं, जिस क्लास के में स्टडी करते हैं, उस क्लास पे आप क्लिक करेंगे, जैसे आप क्लिक करेंगे, जैसे ही आप क्लिक करेंगे, इस सब्जेक्ट में आपके सामने उस क्लास के सारे सब्जेक्स आजाएंगे, अब जो भी आपको सब्जेक्ट पढ़ना है जो भी चैप्टर आपको देखने है चैप्टर पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने उस चैप्टर के जितने टॉपिक हैं वो आएंगे तो जो भी topic में आपको doubt है आप उस पे click करें और click करते ही आपके सामने आपका video start हो जाएगा जो भी आपके सामने doubt है वीडियो देखिए और सारे doubts को clear करें doubt clear होते ही आपके study आपके लिए आसान हो जाएगी जैसा कि हम चाहते हैं आपके पास studies related कोई भी doubts ना रहें तो हमारी उस कोशिश में अपना साथ देते रहें thank you for watching, bye bye